हम सब अपनी तकदीर को अपने हिसाब से देखना चाहते हैं, मगर क्या तकदीर हमें वही देती है जो हम चाहते हैं? वो तुम्हें प्यार के सागर के सामने खड़ा करके एक कतरा बूंद के लिए भी तड़पने को मजबूर कर सकती है। तकदीर की एक ऐसी ही कहानी हम अब शुरू करने जा रहे हैं। इश्क जब इश्क रहता है तो मजा आने लगता है। इश्क जब जुनून बने तो चैन जाने लगता है और जुनून जब सनक बन जाए तो वो बन जाती है सजा। पर इस कहानी के इश्क में सजा किसे मिलने वाली है? जिसने इश्क किया उसे या जिससे इश्क किया गया उसे? नहीं समझे ना तो फिर आइए सीधे कहानी ही देखते हैं।
गुलाब, इतना ट्रैफिक था ना रास्ते में, हाय दैया मेरा तो जी ही बैठ गया। अरे तू चिंता क्यों करती है शांता, गुलाब के घर की चाय के चर्चे तो मोदी जी की चाय को भी टक्कर दे रहे हैं। <laughs>
क्या बात कर रही है, इनकी बहू क्या इतनी अच्छी चाय बनाती है? गुलाब की बहू सिंदूरा तभी गुलाब के बाजू में आकर बैठ जाती है और सब औरतें उसे घूरती है।
देख तो शांता, घर में मेहमान आने पर भी कैसे आकर बैठ गई है। अरे बहुरिया, जाकर चाय वाय लेकर आओ।
किससे बोल रही हो जी तुम? मुझसे? <laughs> मैं और काम, मैं इस घर की बहू हूँ, कोई नौकर नहीं। औरतें सिंदूरा का ऐसा पटपट जवाब सुनकर हैरान हो गई थीं।
गुलाब, तेरी घर की रसोई की जितनी तारीफ सुनी थी, लगता है सब गलत है। अब तो लग रहा है किट्टी पार्टी ही फीकी है।
ऐसे कैसे? रुको तो, मेरे यहाँ की सर्विस से अच्छी सर्विस तो तुमको किसी होटल में भी नहीं मिलेगी। अरे मेहमानों की चाय आएगी या तुम्हारी खाल अपने हाथ से नोचूं? जा सिंदूरा, तू ही जाकर देख कहाँ रह गया चाय नाश्ता। <laughs> सिंदूरा उठकर किचन की ओर जाती है।
तुमको हजार बार आवाज लगाने पर भी सुनाई नहीं देता क्या? सासू से आज तो सचमुच तुम्हारी चमड़ी उधड़वाऊंगी।
गैस बंद होती है और सिंदूरा बाहर आ जाती है। चंडाल सिंदूरा और गुलाब की नजर किचन पर थी, न जाने किसकी शामत आने वाली थी। तभी हॉल की ओर कदमों की आवाज आती है और सब औरतों की नजर भी वहीं रहती है।
चाची जी, आपकी चाय।
हम्म,
सॉरी मैडम जी, आपकी चाय नाश्ता।
आज देरी कैसे हुई?
छोटी मालकिन ने अपने काम से बाजार भेज दिया था तो वहां से आने में देर हो गई थी।
तो काम करके घर लौटना था ना, अय्याश कहीं का। जा यहाँ से, तेरी खबर तो मेहमानों के जाने के बाद लूंगी। वेद घबरा कर हाथ जोड़कर वापस किचन में दुबक जाता है। सारे मेहमान वेद का बनाया खाना पीना बहुत एंजॉय कर रहे थे।
यार गुलाब, क्या मस्त व्यवस्था कर रखी है तूने, एकदम मजा ही आ गया। अगर तेरे बावर्ची के पास समय हो तो इसे जरा हमारे यहाँ भी भेज दिया कर।
मेरा पर्सनल है, मैं तो नहीं शेयर करूंगी।
अरे जी कर रहा है इसका हाथ चूम लूं, ला इसे बुला, इसे बख्शीश तो दे दूं। अरे मुफ्त का राशन ठूसने वाले, जरा इधर तो आ।
वेद नजर झुकाए आ जाता है।
गुलाब की दोस्त उसे पचास रुपए का नोट देती है।
इतनी लगन से अपना काम कर रहे हो, खूब तरक्की करो। वैसे भी गुलाब आजकल नौकर मिल कहाँ रहे हैं जिनके हाथ में स्वाद बसता है। शाबाश।
अरे पर ये नौकर थोड़ी है, ये तो मेरा दामाद है, हमारी मैथिली का पति। ये जानकर चाय पी रही औरतों के मुंह से चाय की पिचकारी छूटती है।
क्या तेरा दामाद और ऐसा घर जवाई दामाद?
सुनहरी किस्मत हो जब तो गधे को भी राज सिंहासन पर बैठने को मिल जाता है। <laughs> ए, तुम खड़े खड़े क्या सुन रहे हो? कोई तारीफ के लड्डू नहीं बट रहे यहाँ, निकलो यहाँ से और मेरी बेटी को बुला कर लाओ।
जी सासू माँ।
वेद हाँजी करके नजर नीचे करके चुपचाप मैथिली के कमरे की ओर बढ़ता है। सारी औरतें गुलाब का अपने दामाद पर ऐसा होल्ड देखकर हैरान थीं।
गुलाब, सच सच बता, तूने दामाद को कुछ चटाकर अपने वश में कर लिया क्या? आज के जमाने में घर जवाई दामाद, और वो भी ऐसा जिसे डांट फटकार लताड़ सके। भाई वाह, लगता है सास लोगों की नई क्रांति शुरू हो गई है। पर सच बता, ये सब आखिर किया कैसे?
काकी, कुछ राज राज ही रहने दो। वो क्या कहते हैं, सीक्रेट मसाला। <laughs> आप तो बस नाश्ते पर ध्यान दो, कुछ और चाहिए हो तो बताना। घर जवाई नौकर है अपना, क्यों सासू माँ? हाँ मेरी प्यारी बहू।
<laughs> सास नंबरी तो बहू दस नंबरी <laughs> और दामाद जीरो नंबरी। <laughs>
वेद मैथिली के कमरे में घुसता है तो वो आईने के सामने खड़ी होकर अपने ब्लाउज का हुक लगा रही थी। वेद की नजर एक बार भी मैथिली के लड़कपन से हट नहीं रही थी और वो अपने ही ख्यालों में खो जाता है। छह महीने पहले बड़े आलीशान घर में बत्तियां जल बुझ रही थी। ऐसा डेकोरेशन जो जनवरी में भी दिवाली लग रहा था और बाराती सड़क पर नाच रहे थे। आसमान में रॉकेट फूट रहे थे। छत पर खड़ी सखियां बारात को देख खुश हो रही थी। इतनी खुशियां एक साथ देखे सबको जमाना हो गया था, इसलिए सब नाच गा रहे थे। तभी दूसरी ओर से एक साधारण बैंड के साथ चार कहार अपने कांधे पर फूलों से सजी डोली लाकर रख देते हैं। बारात दरवाजे पर थी। कुछ देर में विदाई होने वाली थी। उफ, ये विदाई, अब ये सीन शर्मा राइटर को फिर रुला देगा। ओह no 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 no, हटाओ इसे, बारात पर फोकस रखते हैं। घोड़ी द्वारे पर आ गई थी और जैसे ही घोड़ी को सब देखते हैं, सबकी आंखें फटी रह जाती है। घोड़ी पर दूल्हा नहीं बल्कि दुल्हन बैठी थी। मैथिली सजी धजी घोड़ी पर बैठकर अपनी ही बारात एंजॉय कर रही थी।
कलयुग है भैया, यही है आज की ना।
मैथिली घोड़ी से उतरकर तलवार से द्वार के तोरण चौखट पर मारती है और रिबन भी काटती है।
मगर दूल्हा कहाँ है?
हमको तो लगा ये बिटिया ने शौक के लिए किया होगा, मगर इधर तो दूल्हा है ही नहीं। दरवाजे पर गुलाब हाथ में पूजा थाल लेकर मैथिली का खुशी खुशी स्वागत कर रही थी, मगर दूल्हे की कोई खबर नहीं थी। और तभी डोली वाले कहार डोली के आगे हटते हैं। बैंड बजना बंद होता है और उसमें से निकलता है एक सस्ती शेरवानी पहनी वेद। क्या डोली में से दूल्हा? ये कैसा अनोखा ब्याह चल रहा है? वेद नर्वस सा बाहर निकलकर इधर उधर देखता है तो सब लोग उसे घूर रहे थे। अचानक सबकी नज़र वेद के हाथ पर पड़ती है। वेद के हाथ जो मेहंदी से भरे थे, मगर मैथिली के हाथ एकदम कोरे थे। आखिर यहाँ सब क्या चल रहा था? ये सवाल आप सबकी तरह मेरा भी है। वेद सबको हाथ जोड़कर प्रणाम करता है और दरवाजे पर खड़ी गुलाब के जैसे ही पाँव छूने लगता है, वैसे ही गुलाब तुरंत हट जाती है। ठीक है ठीक है, झुकने का मौका आगे तुमको मैं दूँगी। अभी जल्दी करो, इतना टाइम नहीं है। मैथिली भी बिना वेद के साथ ही सीधे अंदर चली जाती है। वेद बेचारा सब लोगों की घूरती नज़रों को चीरता हुआ आगे बढ़ता है। ऐसी अनोखी शादी किसी ने नहीं देखी थी। दोनों के फेरे होते हैं और बारी आती है विदाई की। विदाई मैथिली की नहीं, बल्कि वेद की होनी थी। हाँ हाँ सही सुना आपने, वेद की विदाई, दूल्हे की विदाई। बाहर महँगी गाड़ी खड़ी थी। सब लोग वेद को विदा करने बाहर आते हैं, मगर गुलाब वेद को कार में बैठने नहीं देती। तभी मैथिली का बाप मानिक लाल आता है और कहारों को एक्स्ट्रा पैसा देता है।
अगर विदाई होनी है तुम्हारी तो तरीके से होगी। बैठो डोली में।
और वेद डोली में बैठता है। कहार सड़क के चक्कर लगाकर उसे वहीं घर के बाहर लाने लगते हैं। औरतें हैरानी से गीत भी गा रही थी। अरे ऐसे वक्त पर क्या गाऊं, समझ भी तो नहीं आ रहा। हम्म चलो रे डोली उठाओ कहार, पिया मिलन की रुत आई। और कहार आकर डोली को मैथिली के सामने टिकाते हैं। धम, वेद पूरा हिल जाता है। मैथिली हुक से परेशान होकर अपना हाथ कांच पर मारती है और उसकी आवाज़ से वेद का ध्यान अपने ख्यालों से बाहर आता है। ओहो, तंग कर दिया इस निगोड़े ने। धत, मुझे बंद ही नहीं करना। अपना झरोका खुला रख लूँगी जिसको दर्शन करने हो कर लेना। <laughs> वैसे भी मैं चीज़ ही इतनी मज़ेदार हूँ जो कहीं से गुजर जाऊँ तो लोगों की आँखें मुझे खुद मेरे घर तक छोड़ने पीछू पीछू आती हैं। <laughs> वेद दरवाजे पर खड़ा होकर ये सब सुनकर हंस रहा था। कितनी प्यारी लग रही थी आज मैथिली। वेद मैथिली की ओर बढ़ रहा था और उसकी बातें सुन अंदर ही अंदर खिखिया भी रहा था।
जब परेशान होकर अपने बालों की लट के साथ खेलती है, माँ कसम, भला की खूबसूरत लगती है मैथिली।
और वेद जाकर मैथिली का हुक बंद करने लगता है। <laughs> आउच, आहिस्ता बाबा, देखो तो ये हुक मुझे कितना परेशान कर रहा है। और तभी मैथिली आईने में देखती है कि उसके पीछे वेद खड़ा है। वो क्रोध में पलटती है। तुम तुमने मुझे छुआ कैसे, बदतमीज! मैथिली अपने पति वेद को जोरदार चाटा जड़ देती है। मैथिली का मारा चाटा वेद के चेहरे पर नहीं बल्कि दिल पर लगता है। पर अब उसकी खुन्नस और बढ़ती है और वो दिल मिलाते हुए बाहर जाती है।
मम्मी मम्मी, इस आदमी की हिम्मत कैसे हुई मेरे कमरे में आने की? और आया तो आया, मुझ पर अपना हाथ और साफ करना चाहता था।
वेद की नजरें झुकी थी और बस आंसू बह रहे थे। आखिर सब देव से इतनी नफरत करते ही क्यों थे? और जब नफरत थी तो ये रिश्ता जुड़ा ही क्यों? जानने के लिए देखिए हमारी नई कहानी के दिलचस्प खुलासे और एंगल वाले एपिसोड केवल love city में, हफ्ते में तीन दिन। दोस्तों, आपको बता देते हैं कि हम हफ्ते में तीन दिन सोमवार से शनिवार के बीच ही अपनी kahaniya डालते हैं। तो जिनकी भी शिकायत है कि कहानी जल्दी लाओ, रोज लाओ, उनसे हम माफी मांगते हैं, क्योंकि एनिमेशन को बनने में समय लगता है और छोटा छोटा नहीं, एक साथ डालो। इसके लिए सबसे पहले छोटा बनाकर उसे जोड़कर कहानी डाली जाएगी। अन्य कहीं आप देख रहे हैं वो बरसों पहले का कंटेंट फिर से डाला जाता है एक साथ, वरना वो भी एपिसोड में ही आए थे। तो मैं आपकी आराधना और सीता भी, और हाँ, आपकी अपनी पसंदीदा Chhoti Maa भी। आप सबसे विनती है, अगर मनोरंजन के पहलू से देखेंगे तो आपको हमारी कहानी से कोई शिकायत नहीं होगी। तो दोस्तों, शिकायतों से अक्सर रिश्तों में दूरियां आ जाती हैं। आप सबको सावन की मॉनसून की शुभकामनाएं और ख्याल रखिएगा अपना। जल्दी मिलेंगे। Thanks for watching. Please do like, share and subscribe.